अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? ये देखिए गुले दाऊदी के ऊपर एक बिज़ी बी बैठी हुई है, फूलों का रस चूस रही है। शहद बनाना होगा इसने, है ना? ये कितनी मेहनत करती है, आसान काम तो नहीं है शहद बनाना। इसी तरह ज़िंदगी में भी शहद बनाना आसान नहीं है, मुश्किल काम है। एक फूल से दूसरे फूल पे जाती है, ये देखिए, और मेहनत करती है जी। तो ये ज़िंदगी है। मैं इस वक्त यहाँ पर बाहर बैठी हुई हूँ और सामने मेरे कीनू है। एक कीनू वहाँ गिरा हुआ था जो कि अभी उठा के माली ने मुझे दे दिया है और मैंने अंदर रख लिया है। Abbu अस्पताल में है, जैसा कि आपको मालूम है, मैंने बताया था। और कोई भी कीनू गिरता था तो कहते थे इसको उठा ले और इसको रख लो अंदर, और कीनू तुम्हारे मोटे हो गए हैं और कीनू बड़े हो गए हैं और कीनू बड़े खूबसूरत लग रहे हैं। और लीमू कितने लगे हुए हैं, हैं उसके अंदर लगे हुए कितने पौधे हैं? हम्म, ये सवाल जवाब होते थे। और फिर अमरूद हैं, बड़े अमरूद नज़र आ रहे हैं, छोटे छोटे भी और मोटे मोटे भी। हम्म, ये तो मुझसे ज़रूर पूछते थे, जैसा कि आप लोगों को पता है कि वो इस वक्त बाहर बैठते थे और फिर पूछते थे कितने जहाज़ आए। और जहा ये देखिए जहाज़ आ गया, लेकिन मैं इस वक्त अकेली बैठी जहाज़ों को देख रही हूँ। जहाज़ आए, कितने जहाज़ आए? आज जहाज़ नहीं आया, दरवाज़ा बंद है। ये दरवाज़ा उनके लिए खोला होता है क्योंकि वो बाहर देखना पसंद करते हैं और फिर पूछते हैं कितने दूध वाले आए। दूध अच्छा नहीं होता, ये वाला दूध यूज़ नहीं करना चाहिए। इस वक्त मैं यहाँ पर बैठी हूँ और बस सोचो मैं गुम हूँ, सोचे हैं जो कि आ रही हैं, है ना। जो करना है अल्लाह ने करना है। उनको नमूनिया हो गया हुआ है और दवाइयाँ कल चेंज की हैं उनको। मैं नहीं गई, परसों के वो एडमिट हैं, मैं इधर ही हूँ क्योंकि मैं ख़ुद थोड़ी सी थकावट फील करती हूँ, बड़ी जल्दी थक जाती हूँ। एक आध जोड़ा ही मैंने अभी इस्त्री किया है क्योंकि कल बेटी, वो जो मेरी बहन है उसके बेटे का निकाह भी है और मेहंदी भी है, तो कुछ ना कुछ तो फिर करना है, जाना तो होता है, जाऊंगी मैं इंशाअल्लाह ताला। तो मैं इधर ही हूँ, मैं इधर से इंस्ट्रक्शंस दे रही हूँ हर चीज़। वो पूछ रहे हैं कि बाजी अब क्या करना है, बाजी कैसे होगा, ये कैसे करना है, उनको अब क्या खिलाना है। घर से उनकी बेडिंग्स भी ले गए हैं कि वहाँ जो है अस्पताल में आ, अच्छा नहीं होता, वहाँ इन्फेक्शन ज़्यादा फैलती है, तो घर की चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए। और घर के जो है ना तकिए और रज़ाई, तो मैंने कहा ले जाएं जी ठीक है।
खाना भी बहन के घर से ही आ रहा है और मैं जो हूँ यहाँ पर बैठी बस दुआ कर रही हूँ और सबको अपडेट कर रही हूँ। अपडेट करना भी बड़ा ज़रूरी है। और ये देखिए, ये कीनू है जो कि अभी नहीं मैंने तोड़े। एक चिड़िया भी है यहाँ पर, एक बड़ी शानदार बुलबुल आई थी और ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी। वीडियो बना नहीं पाई उसको मैं कैच फिर भी नहीं कर पाई, वो उड़ गई। लेकिन उसकी आवाज़ बड़ी प्यारी थी, बहुत प्यारा बोल रही थी। तो अभी सुबह सुबह ना एक बड़ी प्यारी बहन है उज़मा असगर, उनका मैंने मैसेज सुना, उन्होंने मुझे वॉइस मैसेज किया हुआ था और उसमें उन्होंने ये कहा था कि आप बिल्कुल ठीक कहती हैं, हम लोग अपना ख्याल नहीं रखते। और मेरी भी एंजियोग्राफी हुई थी क्योंकि मुझे भी दर्द होती थी, तो डॉक्टर ने कहा कि एंजियोग्राफी कर लें, तो एंजियोग्राफी हमने कर ली, लेकिन उसमें कुछ नहीं निकला अल्हम्दुलिल्लाह, और सब ठीक है। और पता ये चला कि गॉल ब्लैडर में मसला है, तो दर्द होती है। तो मैंने उनको यही कहा है कि आप फटाफट अपना काम <laughs> तमाम कराएं और चेक कराएं, क्योंकि इसी तरह अम्मी को होता था, मुझे याद है, और उनको गॉल ब्लैडर का मसला था और दिल की तरफ ध्यान जाता था डॉक्टरों का, दिल के चेकअप होते थे। एक दिन मैं ख़ुद उनको इमरजेंसी में लेके गई थी और फिर वहाँ पता ये चला था कि ये तो दिल का मसला नहीं है जी, ये तो इनका पित्ते का मसला है। पित्ता ही होता है ना, <laughs> गलत ना बोल दूँ, गाल ब्लैडर गॉल ब्लैडर को। बहरहाल फिर उसमें उनको वॉमिटिंग भी होती थी, नोज़िया फील होता था, ये सारे मसले मसाइल होते थे। तो इनको भी मैंने कहा है कि आप भी ऐसे करें कि जाएं चेकअप कराएं। बड़ी प्यारी बात उन्होंने की कि कभी कभी हमारा दिल ये करता है कि कोई हमारा ख्याल रखे, जो हमारे साथ रहता है, जो हमारा स्पाउस होता है। तो भाई अगर स्पाउस ख्याल ना करे तो फिर क्या करें आप? <laughs> हैं जी, इसका तो जवाब देना ज़रा मुझे ज़रूर देना, किसका स्पाउस कितना ख्याल रखता है और कितना को अस्पताल लेके जाता है और कितनी आपकी बीमारी को सीरियस लेता है। नहीं लेते ना, नहीं लेते। ये देखे ना, मैं सीरियस होते होते कहाँ पहुँच गई हूँ। तो ऐसे ही होता है, पूछ लिया। अच्छा, बड़ी मज़े की बात है, वजी कहते होते हैं सर में दर्द है, अच्छा गोली ले लो। भाई गोली ਕਿੱਥੇ ਪਈ ਏ, ਮੈਨੂੰ ਫੜਾਓ, ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਦਵੋ ਤੇ फिर मैं गोली ਖਾਵਾਂ। नहीं, गोली ले लो। पेट में दर्द है, अच्छा गोली ले लो। <laughs> वो तो मुझे भी पता है गोली ले लूँगी मैं, हैं बड़ा कोई बड़ी बात मुझे बता रहे हैं। तो ये ऐसे ही करते हैं ना, अच्छे स्पाउसेस भी होते होंगे। वो वो देखिए, एक जो है ना बुलबुल नज़र आ ही गई आज, if you can see it. वो अमरूद खा रही थी और अब वो वहाँ बैठ गई है। बुलबुल ही है ना, इसके नीचे ये सुरख सुरख सा होता है इसके परों के नीचे, और ये निशानी मुझे अब वो बताते होते हैं जो कि उड़ के अब चली गई है।
तो अपना ख्याल खुद रखना है, किसी के ऊपर ना जाए। वो कहती है वाकई ख्याल तो ख़ुद करना चाहिए। <laughs> और एक बड़ी प्यारी है मिसिज़ आफरीदी, उन्होंने मुझे मैसेज किया, कहने लगी कि आप सही कहती हैं कि ये हम जो है ना घर और चमकाते रहते हैं और कपड़े इस्त्री करते रहते हैं, जिन चीज़ों का कोई ख़ास फ़ायदा होता नहीं है, मैंने सारी ज़िंदगी ऐसी ही गुजार दी। वो भी वीडियोस बनाती है यूट्यूब पे, आज ही उन्होंने मुझे मैसेज किया है। तो मैंने उन्हें कहा कि जी बिल्कुल, मैंने वीडियो डाली है एक, ज़रा चेक कीजिएगा सीमी नौरीन का, और मैंने हॉस्टल और कॉलेज की और बाकी बातें भी ज़रा बताई हैं, तो ज़रूर चेक करें, ज़रा देखा करें, उधर भी जाया करें आप। हैं, मैंने इतनी मेहनतें की हुई हैं, ये देखिए मेहनतें कर कर के <laughs> अपनी तबीयत ही ख़राब कर ली है। अभी भी देखिए मैं क्या कर रही हूँ, हैं बैठी हुई हूँ। मैं कहती हूँ चलें आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो ताज़ा तरीन बात यह है, मैंने उसको बताया उज़्मा खरग हो कि मेरी जो है ना भाभी, उसका भी यही हाल है, बड़े अरसे से उसको दर्द होती है और वो डॉक्टर के पास जाती है और डॉक्टर कहते हैं कि इर्द गिर्द के आज़ा भी आपके ख़राब हो रहे हैं, फटाफट इसका ऑपरेशन कराएं। तो वो डरती है, नहीं कराती, दर्द होता है, दवाई खा लेती है, अस्पताल एक दो दिन एडमिट रह के वापस आ जाती है। तो अभी ताज़ा तरीन इत्तला मुझे मिली है कि वो फिर एडमिट हो गई है, उसको शदीद दर्द हुई है, इस्लामाबाद में होती है। और जनाब भाई यहाँ पर आया हुआ है Abbu के लिए, क्योंकि Abbu को देखना था। तो Abbu को देख रहे हैं भाई, बहन, बहन के बच्चे जो यहाँ पर मौजूद हैं, एक अमेरिका से आया है, वो भी बेचारा देख रहा है, बेचारा इन द सेंस के आया है तो ये शादी अटेंड करने हैं, लेकिन खैर कोई बात नहीं, तो यही तो है ना। तो जो बच्चा है आपके पास, जो यहाँ मौजूद है, वही किसी फ़ायदे का है ना, जो बाहर चला गया उसका तो कोई फ़ायदा नहीं है। और दूसरा छोटा जो दूल्हा साहब हैं, वो कल तक अस्पताल में थे, वही Abbu को लेके गए, वही Abbu के लिए बैठ के चेक करते रहा कि कितनी हालात कहाँ तक पहुँचे हैं, और उसी ने एडमिट कराया। रात वही आया है, सारी Abbu की रज़ाई तकिए सब लेके गया। कहता है मुझे अस्पताल में जो है ना तसल्ली नहीं होती, वहाँ के बेड्स वगैरह पता नहीं कैसे होंगे और क्या होंगे। हालांकि इनका अपना अस्पताल है, मिड सिटी हॉस्पिटल, ये जेल रोड पे है, इसके ऑपोजिट, कनेड कॉलेज के ऑपोजिट। मैंने पहले भी दिखाया था, Abbu दान साहब जो है ना जब दांत का मसला था तो निकलवाने वहाँ गए थे। तो कहने की बात यह है कि अपनी बीमारियों को हम पाल लेते हैं, हम अपना ख्याल नहीं रखते और हम यही चाहते हैं। हाँ जी बिल्कुल चाह सकते हैं, चाहने में तो कोई हर्ज नहीं है, है ना। हम चाहते हैं कि दूसरा हमारा ख्याल रखे, स्पाउस हमारा ख्याल रखे, पर जे ना रखे तो फिर हम्म तो बस <laughs> आज की बात यही है कि ख़ुद ख्याल रखें, ज़्यादा अपने आप को एग्ज़र्ट ना करें, अपने आप को थकाए नहीं। ये सफाइयाँ, ये घर को मेंटेन करना, कपड़े इस्त्रियाँ करना, अलमारियाँ साफ़ करना, फ़र्श चमकाना, बस सभी इत्थे रह जाना है। तो बस ज़रूरी ज़रूरी काम करें जितने ज़रूरी हैं। हाँ, अल्लाह को ज़रूर याद करें। अज़ान हो रही है इस वक्त, पीछे मुझे आवाज़ आ रही है। हम्म, तो नमाज़ ज़रूर पढ़नी है। ये नमाज़ में जो लोग डंडी मार जाते हैं ना, एक पढ़ ली या दो पढ़ ली, सारी ना पढ़ी, हाँ ये सारी फ़र्ज़ हैं। तो को अल्लाह के पास जाना है हमने, ये सब कुछ इधर ही धरे का धरा रह जाना है। किसी वक्त एकदम से कुछ होना है और ये दुनिया छोड़ के हमने चले जाना है। हमें सबको पता है, हम देख रहे हैं, हमारे सामने सब कुछ हो रहा है। ये चिड़िया भी तायीद कर रही है, कह रही है कि ये हमारे यहाँ भी ऐसे ही होता है, है ना, आप लोग के यहाँ भी ऐसे होता है। पर कम अज़ कम आप लोगों को ये खूबसूरतियाँ और ये घर की सजावटें और सफाइयाँ तो नहीं करनी पड़ती ना। हम्म, एक घोंसला बना लेते हैं बस, फिर आराम से उसमें रहते हैं, तो ऐसे ही रहना चाहिए। अल्लाह आप सबके घोंसले सलामत रखे, आप ख़ुद सलामत रहें, उड़ते रहें, जितना ऊंचा उड़ सकते हैं उड़ाने ज़रूर भरिए, लेकिन इतनी जितने में थकावट ना हो, ठीक है ना। चलें जी, अब हम भी नमाज़ पढ़ते हैं और आप भी नमाज़ पढ़ें और दुआओं में याद रखें। और ये बिल्ली भी आ गई है जो मुझे Abbu की याद दिला रही है, क्योंकि पूछती पूछते होते थे Abbu बिल्ली नहीं आई, आज बिल्ली नहीं गुजरी, तो ये देखें बिल्ली भी आ गई है। हम्म, अब ये छलांग मारेगी और ये ऊपर जाएगी किसी ना किसी तरह से। हम्म <laughs> चलें ज़रा करीब से इसका भी मुआयना करते हैं, कैसे जाती है, कैसे अल्लाह की शान है, है ना, कि कैसे छलांग मार के ऊपर चली जाती है। फ़िलहाल तो कहीं पीछे है, छलांग मारने का कोई प्लान नहीं नज़र आ रहा, लगता है कुछ इसको नज़र आया है ज़मीन में। क्या बात है, हेलो, क्या हाल है? हम्म, Abbu तो अस्पताल गए हैं, ठीक है, आपने दुआ करनी है। इधर किधर जा रही हैं आज, ऊपर नहीं जानी है आपने? हैं? अच्छा, आपका बेबी कहाँ है? इसके बेबीज़ भी हैं, कभी कभी उनको लेके फिरती होती है। चलें जी, ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी में ये सब कुछ है। <laughs> बिल्लियाँ, तोते, कौवे सब पाले हैं, इनका भी ख्याल रखें, ये भी बड़े प्यारे होते हैं, है ना। हम्म, क्या क्या बोल रही हूँ मैं। <laughs> चलें जी, अल्लाह के हवाले, ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह ताला आपसे राब्ता रहेगा। दुआओं में ज़रूर याद रखिए और आपकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाक अल्लाह। खुश रहिए और देखते रहिए ज़रूर, ये बड़ा ज़रूरी है। ये देखिए कितना मोटा कीनू है, कितना मोटा ताज़ा है। किसी ने मुझे <laughs> आज मैसेज किया कि कीनू तोड़ के ना खाते हुए भी वीडियो बनाए, इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला बनाऊंगी ज़रूर। बस मुझे ये बहारें ऐसी ही अच्छी लग रही हैं फ़िलहाल, और तोड़े थे मैंने एक दिन लेकिन खाए नहीं, तो इंशाअल्लाह ताला वो भी करूँगी। बस थोड़े से ये मसले मसाइल आ गए हैं, अल्लाह रहम करे, दुआ करते रहें, क्योंकि दुआएं जो हैं वो तकदीर को भी बदल देती हैं। तो दुआओं में याद भी रखिए, दुआएं कीजिए, अपना ख्याल कीजिए, ठीक है जी। And the life goes on. रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।